आज मैं आपको बताने वाला हूँ कि आप अपने Mobile phone में ही MS Word को कैसे चला सकते हैं। आप में से काफ़ी सारे लोग ऐसे हैं जिनके पास ना ही कंप्यूटर है और ना ही उनके पास लैपटॉप है और वो लोग अपने Mobile phone में ही MS Word को चलाना चाहते हैं बिल्कुल कंप्यूटर जैसा। तो अगर आप भी ये जानना चाहते हैं कि अपने Mobile phone में आप MS Word को कैसे चला सकते हैं तो ये वीडियो आप पूरा ज़रूर देखिए। अगर ये वीडियो आपको पसंद आता है, हमारे द्वारा दी गई जानकारी आपको अच्छी लगती है तो इस वीडियो को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब भी ज़रूर करिएगा। हेलो दोस्तों, मेरा नाम है गुलाब और आप देख रहे हैं Gulab Guru computer smart class. इसके लिए जो है आपको अपने Mobile phone में जिसमें भी आप MS Word चलाना चाहते हैं उसके प्ले स्टोर को ओपन कर लीजिए और ऊपर की साइड में आपको सर्च करना है MS Word. लिख करके जब आप सर्च करोगे तो MS Word की एप्लीकेशन आ जाएगी। इसी एप्लीकेशन को आपको जो है अपने Mobile phone में डाउनलोड करना है। इसके बाद जो है आपको यहाँ पर क्लिक करके ओपन करना है। जब ये डाउनलोड हो जाएगा इसके बाद ऑटोमेटिक इंस्टॉल हो जाएगा। इसके बाद जो है इसको आपको ओके करना, ओपन करना है। ओपन करने के बाद नीचे की साइड में आप देखोगे तो यहाँ पर साइन इन फ्री के लिए बोल रहा है, यानी साइन इन आप फ्री में कर सकते हो, लेकिन हम जो है यहाँ पर साइन इन नहीं करेंगे। इसी के नीचे आप देखोगे साइन इन लेटर का ऑप्शन है, यानी हम लोग जो है बिना साइन इन किए ही इसको इस्तेमाल करने वाले हैं। तो हम जो है साइन इन लेटर पर क्लिक कर देंगे। जब हम इस पर जो है साइन इन लेटर पर क्लिक करते हैं इस तरीके से, तो देखोगे कुछ इस तरीके से मैसेज आएगा, ठीक है। तो यहाँ पर आप जो है स्किप फॉर नाउ का ये जो बटन दिखाई दे रहा है आपको, स्किप फॉर नाउ, इस पर क्लिक कर देना है। इसके बाद जो है आपको ट्राई लेटर पर क्लिक करना है। जब आप इस पर क्लिक कर दोगे तो इस तरीके से कुछ इंटरफेस दिखाई देगा। यहाँ पर जो है आपको ऊपर की साइड में देखिए कुछ नहीं दिखाई दे रहा है, यहाँ पर आपको सिर्फ और सिर्फ नेक्स्ट पर क्लिक करना है। इसके बाद जो है ये डोंट सेंड ऑप्शनल डाटा और accept and send optional data, तो यहाँ पर जो है हम लोग डोंट सेंड ऑप्शनल डाटा पर क्लिक कर देंगे और इसके बाद जो इसको क्लोज कर देंगे। इसके बाद देखिए कुछ इस तरीके से इंटरफेस दिखाई देगा। यहाँ पर आपको साइन इन पर क्लिक नहीं करना है, बल्कि आपको ऊपर की साइड में ये जो प्लस का बटन दिखाई दे रहा है इस पर क्लिक करना है। प्लस बटन पर क्लिक करके आप जो है MS Word में एक नया पेज आ सकते हैं। हम जो है प्लस बटन पर जैसे ही क्लिक करेंगे तो देखिए इस तरीके से जो है काफ़ी सारे टेम्पलेट भी आ जाएंगे, जैसे कि हमारे MS Word में आते हैं, पहले से बने बनाए काफ़ी सारे टेम्पलेट आ जाएंगे। आपको जो भी पसंद है इसमें से टेम्पलेट उस पर आप क्लिक करिए। फिलहाल मैं यहाँ पर जो है ब्लैंक लेने वाला हूँ, बस मैं ब्लैंक पे क्लिक कर दूंगा इस तरीके से। तो देखोगे हमारे सामने पेज इस तरीके से आ गया आ गया है। जिस तरीके से ऊपर डॉक्यूमेंट वन करके आता है MS Word में, सेम वैसा ही यहाँ पर आया है। अभी यहाँ पर देखिए कुछ बटन दिए गए हैं, जैसे ये अंडो का है और इस पर क्लिक करके रखोगे तो ये भी बता देगा मोबाइल व्यू का बटन है, ये सर्च का है, और इस पर क्लिक करके रखोगे तो ये भी बता देगा शो कमांड्स का बटन है, ठीक है। तो जब जिस भी बटन के बारे में आपको जानकारी चाहिए बस उस पर क्लिक करके थोड़ा सा देर होल्ड करिए, वो सारे बटन के बारे में आपको MS Word खुद ब खुद बता देगा। नीचे की साइड में वहीं आप देखोगे तो यहाँ पर जो है बोल्ड, इटैलिक, अंडरलाइन और ये जो है शेडिंग और जो है ये टेक्स्ट का कलर, बुलेट्स, ये सारी चीज़ें नीचे दी गई हैं, ठीक है। सबसे पहले हम यहाँ पर जो है कुछ टेक्स्ट को टाइप करते हैं। उसके बाद मैं आपको इसके अंदर जो है सारे फंक्शंस को आप कैसे इस्तेमाल करोगे, जैसे home tab, insert tab, पेज लेआउट, व्यू, रिव्यू, ये सारे टैब को आप जो है इसके अंदर कैसे इस्तेमाल करोगे, बुलेट्स वगैरह, उन सभी के बारे में बताऊंगा। तो यहाँ पर जो है क्लिक करिए। क्लिक करने के बाद देखिए ये इस तरीके से कीबोर्ड ओपन हो जाता है। आप इसमें से भी जो भी टाइपिंग करना चाहते हो फटाफट से इससे टाइपिंग कर लीजिए, और या फिर जो है आपको यहाँ पर एक माइक मिल जाएगा, आप इस पर भी क्लिक करके इसके अंदर टाइपिंग कर सकते हो। या फिर जो है आपके जो कीबोर्ड है Mobile वाला, उसके अंदर भी इस तरीके से एक माइक का बटन मिलता है। आप अगर इस माइक पे क्लिक कर दोगे तो जो भी बोलोगे इसके अंदर टाइप होगा। तो यहाँ पर मैं जो है इस पर क्लिक कर देता हूँ। देखिए अगर आप जो है बोल करके टाइप करना चाहते हो तो इतना आपको ध्यान देना है कि आपके Mobile phone में जो है इंटरनेट ऑन रहना चाहिए, ठीक है, तभी जो है बोल करके टाइप होगा। तो यहाँ पर जो है मैं इसको क्लिक करके ओके करता हूँ, मतलब उस पर प्रेस कर देता हूँ। इसके बाद जो है मैं इस पर दोबारा से क्लिक करूँगा और जो मैं बोलूँगा इसमें टाइप होगा। तो यहाँ पर जो है मैंने यहाँ पर बोलना स्टार्ट कर दिया है। देखिए टाइपिंग होना यहाँ पर स्टार्ट हो चुका है, ऊपर की साइड में आप देख सकते हो, ठीक है। तो हेलो दोस्तों, नमस्कार, स्वागत है आप सभी का Gulab Guru computer smart class में। दोस्तों आज की इस वीडियो के अंदर मैं आपको बताने वाला हूँ कि आप अपने Mobile phone में ही MS Word को कैसे चला सकते हैं। तो देखिए कुछ इस तरीके से ये टाइपिंग हो रहा है। थोड़ा बहुत यहाँ पर जब आप प्रोनाउंसिएशन करोगे यानी बोलोगे तो एक्सेल को उस समय सुनाई नहीं देगा या फिर सर्वर थोड़ा सा आपका वीक रहेगा तो थोड़ी बहुत गलती इसके अंदर हो सकती है, उसको आपको मैनुअली सही करना होगा। लेकिन बोलकर भी यहाँ पर टाइपिंग करने का एक बहुत ही अच्छा ऑप्शन है, जिससे हम जो है कोई भी हमको यहाँ पर डॉक्यूमेंट तैयार करना हो तो हम आसानी से कर सकते हैं, ठीक है। अगर आप इसको बंद करना चाहते हो तो यहाँ पर जो है बंद कर दीजिए इस तरीके से, ठीक है। अब बंद हो गया है। अब जो है यहाँ पर बटन क्लिक करके कीबोर्ड ला दीजिए। अभी देखिए इसको जो है सबसे पहले यहाँ से हटाते हैं, ठीक है। तो अभी देखिए हमारा ये जो है टाइपिंग हो चुका है। इसमें जो भी गलती है आप उस पर इस तरीके से क्लिक करके दोबारा से जो है कीबोर्ड से टाइपिंग करके उसको सही कर सकते हो, ठीक है। फिलहाल मैं जो है सभी फंक्शंस को यूज़ करना बता देता हूँ। आप इसको बारी बारी से जहाँ पर भी गलती हुई है, आप जब डॉक्यूमेंट बनाओगे जहाँ पर भी गलती होगी उसको आप मैनुअली सही कर लीजिएगा, ठीक है। अब देखिए इसको जैसे हम लोग माउस से जो है सेलेक्ट करते हैं, वहाँ यहाँ पर तो माउस काम नहीं करेगा, है ही नहीं माउस यहाँ पर, तो हम क्या करेंगे अपने जो है उंगलियों से किसी भी टेक्स्ट पे बस इस तरीके से क्लिक कर देंगे। क्लिक करने के बाद ऑटोमेटिक देखोगे इस तरीके से सेलेक्ट हो जाएगा। यहाँ पर दो हैंडल बन के आएंगे, एक ये और एक ये। ये जो दोनों हैंडल बने हैं ना, इनमें से आप किसी भी एक हैंडल को पकड़ के नीचे की साइड में जब सरकाओगे तो इस तरीके से सेलेक्ट सिलेक्शन बनेगा, ठीक है। अगर आप जो है एक ही बार में पूरा सेलेक्ट करना चाहते हो तो आप सेलेक्ट ऑल कर दीजिए, वो एक ही बार में सेलेक्ट ऑल हो जाएगा। और यहीं पर और भी बटन दिए गए हैं, देखिए जैसे मैंने सेलेक्ट किया तो ये कट का बटन है और ये कॉपी का है और ये पेस्ट का है। इस पर क्लिक करके और भी बटन यहाँ पर दिए गए हैं, सभी का आप जो है इस्तेमाल कर सकते हो, ठीक है। जो भी हमने MS Word में सीखा है वो सारे बटन आपको इसके अंदर मिल जाएंगे।
अब जो है हमने सेलेक्ट कर लिया है। अगर आप इसको बोल्ड करना चाहो तो बोल्ड पे क्लिक कर दीजिए तो ये बोल्ड हो जाएगा थोड़ा सा। आप देखिए यहाँ पर बोल्ड हो चुका है। ऊपर का जो हमने टेक्स्ट सेलेक्ट नहीं किया था वो बोल्ड नहीं हुआ है, ये वाला बोल्ड हो गया, ठीक है। अगर आप इसको अंडरलाइन करना चाहो तो, आ, मतलब इटैलिक करना चाहो तो इटैलिक हो जाएगा, थोड़ा सा टेढ़ा। अंडरलाइन पे क्लिक कर दोगे तो अंडरलाइन हो जाएगा। वहीं अगर आप जो है इसके अंदर शेडिंग देना चाहो तो यहाँ पर क्लिक करके कोई भी एक कलर दे सकते हो, उसके अंदर शेडिंग लग जाएगी। देखिए वो शेडिंग लग चुकी है, ठीक है। अगर हटाना है तो आप जो है ये सेलेक्ट रहने दीजिए जो हमने यहाँ पर लगाया है। पहले तो मैं यहाँ पर क्लिक करके इसको जो है इस तरीके से सेलेक्ट कर लेता हूँ नीचे की साइड में पूरा, क्योंकि हमको इसके अंदर से हटाना है। इसके बाद यहाँ पर सेटिंग पे क्लिक करेंगे, यहाँ पर जो है देखिए लिखा है नो फिल, तो हम नो फिल पे क्लिक कर देंगे। जैसे ही हम इस पर क्लिक करेंगे वो वहाँ से हट जाएगा। अगर आप जो है किसी टेक्स्ट का कलर जो है चेंज करना चाहो, सिर्फ कलर, तो उस टेक्स्ट को सेलेक्ट करिए। यहाँ पर जो है कलर का ऑप्शन है, इस पर क्लिक करिए। जो भी आप यहाँ से कलर देना चाहते हो वो कलर इस तरह से क्लिक करिए, वो यहाँ पर जो है ऑटोमेटिक हो जाएगा। तो यहाँ से हमने कलर वगैरह सब चीज़ें सीख ली है, ठीक है। अभी जो है मैं यहाँ पर क्लिक करता हूँ, कुछ यहाँ पर एक हेडिंग हम लोग जो है अपने मोबाइल से बना लेते हैं। मोबाइल से हमने यहाँ पर मोबाइल वाले पे क्लिक किया, यहाँ पर देखिए इसको इंटर बटन यहाँ पर बोला जाएगा और इस पर क्लिक करोगे तो एक नया पैराग्राफ बन जाएगा। इसी तरीके से हम जो है उसको कि यहाँ से एक नया पैराग्राफ बना लेते हैं। तो यहाँ पर हमने जो है अपने पेज में तीन पैराग्राफ बना लिए हैं, एक ऊपर है और ये दो है, ठीक है। यहाँ पर हम कहीं पर भी क्लिक करके रखेंगे और यहाँ पर जो है हम सेलेक्ट ऑल कर देंगे। अब मैं अगर यहाँ पर बुलेट्स पे क्लिक करूँगा तो देखोगे बुलेट्स लग जाएंगे ऑटोमेटिक। देखिए यहाँ पर हमने जो है ये बुलेट्स लग गए हैं। ऊपर की साइड में भी देख सकते हो आप बुलेट्स लगा हुआ है, यहाँ पर भी आप देख सकते हो बुलेट्स लग गए हैं, ठीक है। अगर आप बुलेट्स चेंज करना चाहो, जैसे ही अभी मैंने बुलेट्स पे क्लिक कर दिया वो हट गया, ठीक है। मैं बुलेट्स लगा देता हूँ। अगर आप बुलेट्स चेंज करना चाहो तो इस बटन पर क्लिक करिए। देखिए होम टैब में जो जो चीज़ें मिलती हैं ये सारी चीज़ें वो आपको ऊपर की साइड में मिल जाएंगी। फिलहाल हम लोग सबसे पहले बुलेट्स की बात करते हैं। नीचे आइए, देखिए बुलेट्स वाले बटन में आप यहाँ पर क्लिक करिए और यहाँ पर काफ़ी सारे अलग अलग बुलेट्स दिए गए हैं। जो भी आप बुलेट्स रखना चाहते हो उस पर क्लिक, क्लिक कर दीजिए, वो बुलेट्स लग जाएगा, ठीक है। होम टैब के अंदर ही जो अंडो रीडो ये सब पाया जाता है, आप यहाँ से अंडो कर सकते हो, यहाँ से रीडो कर सकते हो। फ़ॉन्ट का साइज़ अगर बढ़ाना हो तो यहाँ से आप फ़ॉन्ट का साइज़ बढ़ा लीजिए। सारे के सारे फ़ॉन्ट के साइज़ जितने भी होते हैं वो सब यहाँ पर दिए गए हैं। अगर आप जो है फ़ॉन्ट का स्टाइल बदलना चाहते हो तो ये जो फ़ॉन्ट का स्टाइल लिखा है इस पर क्लिक करिए, काफ़ी सारे फ़ॉन्ट के स्टाइल यहाँ पर आपको मिल जाएंगे। जो भी आपको फ़ॉन्ट का स्टाइल इसमें पसंद आता है बस उस पर क्लिक करोगे तो फ़ॉन्ट का स्टाइल बदल जाएगा, ठीक है। इसके बाद जो है अगर आप इसको हाईलाइट जो अभी हमने बताया था, नीचे शेडिंग आ जाएगी, फ़ॉन्ट का कलर बता दिया है, क्लियर फॉर्मेटिंग जो भी आप किए रहोगे उसको यहाँ से हटा सकते हो। फिलहाल MS Word के ऊपर मैंने पूरा कंप्लीट आप सभी को सिखा दिया है। बस मैं यहाँ पर आपको बता रहा हूँ कि MS Word mobile में आप सभी फंक्शन को कैसे इस्तेमाल कर सकते हो, कैसे सभी फंक्शन को ढूंढ सकते हो, बस आपको ये समझना है।
ये देखिए बुलेट्स हैं, नंबरिंग अगर आप लगाना चाहो तो नंबरिंग पे क्लिक करिए, काफ़ी सारे यहाँ पर नंबरिंग के ऑप्शन मिल जाएंगे, जिस पर भी क्लिक करोगे यहाँ पर नंबरिंग ऑटोमेटिक लग जाएगी। ये देखिए पैराग्राफ फॉर्मेटिंग का भी ऑप्शन है और ये जो है left align, right align, justify का वगैरह का जो ऑप्शन होता है वो वो सारे के सारे यहाँ पर दिए। जस्टिफाई पे क्लिक करोगे दोनों तरफ से एक बराबर हो चुका है, देखिए यहाँ पर, ठीक है। इसी तरीके से स्टाइल दिया है, स्टाइल पे क्लिक करिए, हेडिंग वन हेडिंग टू करके आता है ना होम टैब में, वो सारे के सारे यहाँ पर भी फंक्शन दिए गए हैं, सभी को इस्तेमाल कर लीजिए, ठीक है। बैक जाना हो तो यहाँ क्लिक कर दीजिए, यहाँ पर आ, थोड़ी सी इधर क्लिक करिए, ये देखिए स्टाइल हमने समझ लिया था। अब देखिए फ़ोन फाइंड फाइंड पे क्लिक करोगे जो भी शब्द ढूंढना है वो आप यहाँ पर जो है ढूंढ सकते हो, ठीक है। ये देखिए फाइंड का ऑप्शन ऊपर के साइड में इनेबल हो चुका है, आप उसको ढूंढना चाहो तो ढूंढ सकते हो। तो यहाँ से जो है हम फाइंड वाले को करते हैं बैक, फिर से हम जो है इसी बटन पर क्लिक करते हैं, इस वाले पे हमने होम टैब में सभी चीज़ें समझ ली है। अगर आपको किसी दूसरे टैब में जाना है तो फिर आप होम टैब पे क्लिक करिए, इंसर्ट वाले पे जाना है तो इंसर्ट पे क्लिक कर दिए, ब्लैंक पेज, स्कैन डॉक्यूमेंट। देखिए scan document M S mobile वाले में MS Word में काफ़ी अच्छा फंक्शन है, यानी कि आप डायरेक्ट यहीं से कोई भी डॉक्यूमेंट को स्कैन करा सकते हो। जैसे आपके पास एक पेपर है उसमें काफ़ी सारे टेक्स्ट लिखे हैं, तो आप डायरेक्ट यहाँ से उसको स्कैन करा करके इस ऐसे जो है टेक्स्ट में जो है उसको कन्वर्ट कर सकते हो। इसके ऊपर मैं अलग से एक वीडियो बनाऊंगा कि कैसे आप जो है एक हार्ड कॉपी के डॉक्यूमेंट को कैसे ये इस तरीके से MS Word में जो है सॉफ्ट कॉपी में बिना टाइपिंग किए इस तरीके से लिख सकते हो, ठीक है। अगर आप जो है टेबल इस्तेमाल करना चाहो तो टेबल पे क्लिक कर सकते हो। पिक्चर अगर आपको कोई चाहिए तो पिक्चर पे क्लिक करिए। अगर आप अपनी फ़ोन से पिक्चर लेना चाहते हो तो फोटो पे क्लिक करिए। डायरेक्ट आप अगर कैमरे से खींचना चाहते हो तो कैमरे पे क्लिक कर लीजिए, ठीक है। सेव भी दिया है, text box, links, comment, header, footer, ये सारी चीज़ें, इक्वेशन वगैरह, एंड नोट, फुट नोट, सब चीज़ें यहाँ पर आपको मिल जाएंगी। अगर आप जो है दूसरे टैब में जाना चाहते हो इस पर क्लिक करिए, ड्रॉ पे चले जाइए, इस पर क्लिक करिए, पेज लेआउट पे चले जाइए जो लेआउट वाला है। मार्जिन अगर आपको बदलनी है तो यहाँ से मार्जिन काफ़ी जो भी होती है MS Word में वो सारी मार्जिन यहाँ पर दी गई है। मार्जिन देखिए सेट हो चुका है। अभी देखिए मार्जिन जैसे हमने सेट किया वो हमारा वो जो है ऊपर की साइड में आ गया, ठीक है। अगर आप इसको कंट्रोल जेड कर दोगे तो देखिए इस तरीके से आ गया। ये ऐसा क्यों हुआ, क्योंकि यहाँ पर जो पेज का साइज़ है ना वो, वो ऑटोमेटिक जो है ए फोर साइज़ सेलेक्ट हो गया। यहाँ पर देखिए हमने सेलेक्ट नहीं किया था। अब जो है अब हमारा जो है पेज का साइज़ ए फोर हो गया, ठीक है। तो यहाँ से आप जो है अपने पेज का साइज़ भी ले सकते हो। पहले ही इस फ़ॉन्ट के साइज़ को मैं थोड़ा सा बढ़ा लेता हूँ। तो यहाँ पर मैं होम पे जाता हूँ, होम पे क्लिक करिए, फ़ॉन्ट का साइज़ यहाँ से थोड़ा बड़ा कर लेते हैं क्योंकि हमने पेज का साइज़ जो है तय कर लिया है, तो फ़ॉन्ट का साइज़ एट्टी कर लेते हैं तो थोड़ा बड़ा हो जाएगा, ठीक है। अब मैं जो भी चीज़ें आपको समझाऊंगा वो आपको अच्छे समझ में आएगा। ए फोर साइज़ यहाँ से पेपर, पेपर ले लीजिए जब आप प्रिंट करना चाहते हो तो सारे के सारे पेज के साइज़ दिए गए हैं, जो भी आप लेना चाहो ले सकते हो। यहाँ पर ओरिएंटेशन मोड दिया है और मार्जिन तो मैंने आपको बताई दी है। नीचे की साइड में आओगे कॉलम वगैरह में अगर बांटना हो तो बांट सकते हो। इसके बाद जो है यहाँ से आप क्लिक करके इसको ब्रेक भी कर सकते हो। अगर आप जो है किसी दूसरे टैब में जाना चाहते हो तो यहाँ पर क्लिक करके किसी दूसरे टैब में भी जा सकते हो। देखिए रिव्यू वाले में हमको स्पेलिंग मिलता है, इस तरीके से जो भी वर्ड काउंट वगैरह मिलता है, न्यू कमेंट वगैरह, वो सब यहाँ पर यूज़ कर सकते हो। इसके बाद फिर से व्यू वाले टैब पर क्लिक करके मोबाइल व्यू देना देखना चाहते हो, print layout view, heading view, zoom in zoom out, one page, page की विड्थ, ये सारी चीज़ें आपको यहाँ पर भी मिल जाएंगी व्यू वाले में, ठीक है।
तो यहाँ से क्लिक करके आप सारे टैब को बारी बारी से इस्तेमाल कर सकते हो। अगर ये टैब आप नहीं भूल पा रहे हो, मतलब ढूंढ पा रहे हो, तो ये जो बटन होता है ना, ये वाला बिंदी वाला, बस इस पर क्लिक कर, क्लिक कर दीजिएगा, वो आ जाएगा। अभी आपके अगर फ़ोन में इस तरीके से ऑप्शन दिखाई दे रहा है तो बिंदी वाले बटन पर क्लिक करिए, ये देखिए होम टैब यहाँ से आ जाएगा। फिर इस पर क्लिक करके आप सारे टैब को यूज़ कर सकते हो। तो यहाँ से बोल्ड, इटैलिक, अंडरलाइन ये सारी चीज़ें मैंने बता दी हैं। फ़िलहाल जो है मैंने MS Word के ऊपर कंप्लीट वीडियो बना दिया है, सभी चीज़ें मैं MS Word में मैंने आपको सिखा दी है। बस इस वीडियो के अंदर मैं आपको बता रहा था कि आप MS Word को Mobile में कैसे यूज़ कर सकते हो, ठीक है। तो आपने सीख लिया होगा इस वीडियो के ज़रिए। अब बात करते हैं कि इसको आप सेव कैसे करोगे। तो ऊपर की साइड में जो भी आपने डॉक्यूमेंट बनाया है, ऊपर की साइड में देखिए एक राइट का सिंबल है, इस पर क्लिक करिए और इस पर क्लिक करने के बाद देखिए ये सेव हो चुका है। और ये देखिए सेव्ड का ऑप्शन भी दिखाई दे रहा है ऊपर की साइड में, देखिए डॉक्यूमेंट वन सेव्ड लिखा हुआ रहा है, यानी ये जो है अब सेव हो चुका है। बैक आकर भी आप देख सकते हो ऊपर डॉक्यूमेंट वन करके सेव हो चुका है। अगर आप दूसरा पेज लेना चाहते हो तो अब जो है आपको इस पर क्लिक करना होगा, एक ब्लैंक डॉक्यूमेंट लेना होगा, ठीक है। फिलहाल इसको करते हैं बैक। इसको जो है आप पीडीएफ में अगर सेव करना चाहते हो तो इसको ओपन करिए। ओपन करने के बाद देखिए कुछ इस तरीके से ऑप्शन आ रहा है, इसको थोड़ा सा जूम इन कर लीजिए, मतलब इस तरीके से करोगे तो थोड़ा सा जूम इन होगा और इस तरीके से करोगे थोड़ा सा जूम आउट होगा, ठीक है। इसको अगर आप पीडीएफ में सेव करना चाहते हो तो ये तो थ्री लाइन दिख रही है, थ्री बिंदी, इस पर क्लिक करिए और यहाँ पर देखिए सारे ऑप्शन दिखाई देंगे। Share as a PDF, PDF के रूप में इसको आप शेयर कर सकते हो। सेव तो हमने कर लिया है, अगर पहले नहीं सेव किया था तो दोबारा से आप यहाँ से सेव कर सकते हो। सेव एज कर सकते हो, दोबारा से इस फाइल को कहीं दूसरी लोकेशन में सेव एज कर सकते हो। अगर आप इसको प्रिंट करना चाहो तो नीचे प्रिंट का भी ऑप्शन है, डायरेक्ट आप यहाँ से इस पेज को अपने Mobile से ही प्रिंट भी कर सकते हो। तो दोस्तों इस तरीके से आप जो है अपने Mobile phone में ही MS Word को इस्तेमाल कर सकते हो। अगर ये वीडियो आपको पसंद आया है, हमारे द्वारा दी गई जानकारी आपको अच्छी लगी है, तो ये वीडियो आप ज़रूर लाइक करिए और अपने दोस्तों के साथ भी इस वीडियो को शेयर करिए। अगर आपके मन में कोई सवाल है तो आप नीचे कमेंट करके ज़रूर बताइए, मैं उसका ज़रूर रिप्लाई दूंगा। मिलेंगे फिर एक नई वीडियो में एक नई जानकारी के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।